इस न्यूज के प्रायोजक हैं।
एजी स्पीड दर्द भगाए फुल स्पीड।
डांस संग्राम से lagal raha batasha का सफर कैसा रहा आपके लिए? हाँ जी, आने वाले पाँच सालों में आप खुद को कहाँ देखना चाहते हैं? हाँ जी, शादी को तीन साल हो गए आपके, तो दर्शकों को कोई गुड न्यूज़? नमस्कार, मैं मंजुल मंजरी आप सभी का AJAYA BHARAT में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हमारे बीच में हैं भोजपुरी जगत के उभरते सितारे और इन्होंने, मैं इनका परिचय देना चाहूंगी इससे पहले, इन्होंने अपनी शुरुआत की फिल्मी जगत में डांस संग्राम से और ये डांस संग्राम के विनर रहे। मैं बात कर रही हूँ गोरखपुर निवासी अविनाश द्विएदी की। अविनाश द्विएदी जी, आप बहुत, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you Manjul ji, thank you.
Avinash Dwivedi ji, आपसे मैं जानना चाहूंगी सबसे पहले कि डांस संग्राम से lagal raha batasha का सफर कैसा रहा आपके लिए?
बड़ा ही दिलचस्प रहा सफ़र जो था मेरा डांस संग्राम के बाद। डांस संग्राम के बाद मैंने आ, कोशिश करी, मैं पहले से एक्टर था, मैं थिएटर करता था, लेकिन मुझे मौका डांस से मिला। तो मैंने कहा एंट्री गेट चाहिए, चाहे वो डांस से हो चाहे एक्टिंग से हो, मुझे डांस संग्राम ने दिया। और उसके बाद मैंने अपना काम ढूंढना शुरू किया फिल्मों में, सीरियल्स में। तो जब सबसे पहले मैंने टीवी में काफ़ी काम किया, मैंने आ, जितने भी एपिसोडिक्स होते हैं, क्राइम पेट्रोल, डी डी वन का एक सीरियल किया मैंने, टीवी एड्स बहुत सारे किए, बहुत सारे ब्रांड्स के लिए, Tata Sky, Quikr dot com, Aqualite footwear, almost सभी ब्रांड्स मैंने किए। और मुझे उसके बाद फिल्में करनी थी। भोजपुरी फिल्मों से कोई मेरा ऐसा नहीं था कि फिल्में नहीं करनी है, लेकिन मैं ये सोचता था कि मैं कोई ऐसी फिल्म करूं जो भले बड़ा नाम ना कर सके, ज़्यादा पैसे ना कमा सके, लेकिन कम से कम इतना हो कि एक अच्छी फिल्म आई है। और मुझे अ- अपने आप ही ऑफ़र आया एक फ़िल्म का जिसका नाम था नचनिया। और उसकी ख़ास बात मुझे लगी कि मुझे उसमें तीन किरदार निभाने थे, एक लड़के का, और एक जब वो लड़की बनता है, लौंडा नाच के ऊपर फिल्म थी, और जब वो साठ साल का बूढ़ा हो जाता है। तो ये मुझे बहुत चैलेंजिंग लगा और इसकी कहानी इतनी अच्छी थी, इतनी साफ़ सुथरी फिल्म थी। मेरे ख्याल से भोजपुरी में सालों बाद कोई ऐसी फिल्म थी जिसको क्लीन यूज सर्टिफिकेट मिला था सेंसर बोर्ड से, जिसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी। और मेरे परफॉर्मेंस को काफ़ी सराहा गया, नेशनल अवार्ड में गई फिल्म, और मुझे बहुत अप्रिशिएट किया लोगों ने। और मुझे बीइंग अ डांसर मुझे उस फिल्म के लिए कथक सीखना पड़ा, क्योंकि मुझे लौंडा बन के ऐसा फील कराना था कि ये एक लड़की नाच रही है स्टेज पे। तो ये सब चैलेंजेस मुझे पसंद आए, मैंने उस फिल्म को लिया। उसके बाद उस फिल्म से मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। मुझे बॉर्डर फिल्म ऑफ़र करी दिनेश जी ने, उनके भाई प्रवेश जी ने। बॉर्डर की Border was a big hit, उसमें छः पाँच हीरो थे, उसमें से एक मैं था। फिर मनोज जी ने मुझे बोला कि lagal raha batasha हम एक फिल्म बना रहे हैं और हम चाहते हैं कि तुम करो उसमें। तो मुझे पता था मनोज जी ने अगर फिल्म लिखी है तो अच्छी होगी डेफिनेटली, और ये भी पता था कि फिल्म ज़रूर साफ़ सुथरी होगी। फिर मैंने ये फिल्म की और अब हम इसके प्रमोशन में हैं।
अविनाश जी, कुछ व्यक्तिगत सवाल हमारे जहन में उठ रहे हैं आपके लिए, क्योंकि आज आपको सभी लोग पहचानते हैं, आपकी एक पहचान बन चुकी है, लेकिन एक पहचान ये भी है कि आप SambhavnaSeth के हस्बैंड भी हैं। तो SambhavnaSeth से आपका, आपकी जो पहली प्यार, पहला प्यार जिसे बोलते हैं, वो कैसे हुआ और कहाँ हुआ, ये लोग जानना चाहेंगे।
देखिए, डांस संग्राम में जब मैं था तो मैं कंटेस्टेंट था और उसमें एक महाजज थी जिनका नाम था सरोज खान जी, और दो टीम्स थी जिसमें एक टीम की मेंटोर थी श्वेता तिवारी जी और एक टीम की मेंटोर थी SambhavnaSeth जी। तो मैं संभावना जी की टीम में था और संभावना जी की टीम का जो भी कंटेस्टेंट परफॉर्म करेगा उसे मार्क्स श्वेता जी देती थी और श्वेता जी की टीम का जो करेगा उसे संभावना जी देती थी। तो मुझे शुरू से एक था कि संभावना एक बहुत अच्छी डांसर हैं और अगर मैं उनकी टीम में जाऊंगा तो मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और वो अगर कोई अच्छा कर रहा है तो उसके लिए लड़ भी जाएंगी, मुझे बात पता थी। तो मैं उनकी टीम में जाना चाहता था। फिर उसके बाद वो शो ख़त्म हुआ, मैं वो शो जीत गया। शो जीतने के बाद मुझे ऐसा लगा, मुझे उनकी तरफ एक अट्रैक्शन तो था ही थोड़ा बहुत, उन्हें इस बारे में कोई ख़बर नहीं थी। शो जीतने के बाद मुझे लगा कि लग रहा है अब उन्हें प्रपोज़ किया जा सकता है। तो मैं सबसे पहले बॉम्बे शिफ्ट हुआ और हमारी दोस्ती बहुत अच्छी हो गई थी, हम लोग कॉफ़ी पे मिलते थे, पार्टीज़ करते थे। तो मैंने उनको प्रपोज़ किया एक बार और उन्होंने मुझे सीधा मना कर दिया।
प्रपोज कैसे किया आपने, किस अंदाज में किया? क्योंकि SambhavnaSeth काफ़ी बोल्ड कैरेक्टर हैं और लोग उनसे डरते भी हैं फिल्म जगत में, तो आपने कैसे, कितना आपने मतलब हिम्मत हुई होगी, किस हिम्मत के साथ आपने प्रपोज किया?
देखिए, मुझे उसमें बिल्कुल हिम्मत की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि मुझे लगता है कि जब आ, जहाँ पर सच में प्यार हो वहाँ पर डर नहीं होता और जहाँ सच में डर हो वहाँ प्यार नहीं होता, दोनों साथ-साथ नहीं चल सकते। तो मेरे अंदर भरपूर प्यार था, तो मुझे ज़्यादा हिम्मत करने की ज़रूरत पड़ी नहीं और मैंने बोल दिया, क्योंकि हम दोस्त अच्छे थे, मुझे पता था वो मना कर देंगी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा नहीं था किसी लड़की से पहली बार मिल रहा हूँ और प्रपोज कर रहा हूँ। और उसके बाद वो दिन था और उसके बाद कई महीनों तक मैं माना नहीं, मैं उन्हें प्रपोज करता रहा और वो मना करती रही। मतलब मेरा रूटीन बन गया था कि हर महीने की एक तारीख को जैसे पगार मिलती है वैसे जाना है और संभावना को प्रपोज करना है और फिर मना सुनना है और आ जाना है, लेकिन तब तक ट्राई करना है जैसे lagal raha batasha लगे रहो। तो ये काफ़ी कुछ हुआ, लेकिन संभावना ने मुझे मना किया और मुझे उनमें एक ऐसी लड़की दिखती थी जिससे मैं सच में शादी करना चाहता था, क्योंकि मैंने उनके जैसा नेचर किसी का नहीं देखा। टीवी पे रियलिटी शो में इमेज बहुत अलग दिखाई जाती है, लेकिन जो मैं रियल संभावना को जानता हूँ, जो उनके दोस्त जानते हैं, वो इतनी केयरिंग हैं और इतनी ब्लंट हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि वो तुरंत आपको बोल देती हैं कि मुझे ये प्रॉब्लम है तुमसे और ये काम मत करो। जैसे मैंने अमूमन देखा है कि हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप में पति दस दिन तक यही पता करता रहता है कि मेरी बीवी को आखिर हुआ क्या है, वो मेरे से बात क्यों नहीं कर रही है, प्रॉब्लम क्या है, और उसे पता नहीं चलता। वो मनाता रहता है लेकिन उसे पता ही नहीं वो नाराज़ किस बात पे। मेरे मामले में मैं बिल्कुल ठीक हूँ, वो जैसे ही नाराज़ होती है तुरंत बता देती है मैं इस बात पे नाराज़ हूँ, तो मनाना बहुत आसान हो जाता है।
तो मैं प्रपोज करता रहा, लेकिन हमारी बात दाल कुछ गली नहीं मेरी। और उसके बाद एक बार क्या हुआ कि संभावना की काफ़ी तबीयत ख़राब हो गई, उनको निमोनिया हो गया और वो 10-12 दिन के लिए हॉस्पिटल में एडमिट थी। तो उस वक्त क्या हुआ कि उनके काफ़ी जानने वाले थे, बॉम्बे में इंडस्ट्री के लोग थे और काफ़ी दोस्त थे, लेकिन उस वक्त उनके पास कोई नहीं था। और जब मुझे बात पता चली तो मैं तुरंत हॉस्पिटल भाग के गया और वो 8-10 दिन जितने भी दिन थे, मैं कंटिन्यूसली 24/7 सुबह शाम उनके पास ही रहता था। उसके बाद वो हॉस्पिटल से ठीक हुई और घर आई और वो एक मोमेंट था कि उसके बाद ना मैंने उन्हें प्रपोज़ किया, ना उन्होंने कभी हाँ बोला। फिर वो एक प्यार होता है जो हो जाता है, जिसको कहने सुनने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और उसके बाद से वो कहानी चालू है और आज हम मैरिड हैं और शादी हुए हमारी अब 3 साल होने वाले हैं और हमारा रिलेशनशिप साल दर साल और भी बेहतर होता जा रहा है और भी मजबूत होता जा रहा है।
अच्छा, ऐसा कभी हुआ क्या अविनाश जी कि आपने प्रपोज किया और उन्होंने एक, एक थप्पड़ जड़ दिया, और जैसा कि फिल्मों में दिखाया जाता है कि लड़की नाराज़ हो गई प्रपोज करने से?
नहीं नहीं, जैसा मैंने कहा कि हम लोग काफ़ी अच्छे दोस्त बन चुके थे और वो मुझे जानती थी, तो मुझे पता था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा ये कहेंगी कि अरे तुम पागल हो गए हो क्या, ये क्या कह रहे हो। तो पहले तो उन्हें सीरियसली एहसास दिलाना पड़ेगा कि मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ। तो ऐसा कुछ नहीं था। उन्होंने बोला कि अविनाश तुम अभी अपने करियर पे ध्यान दो, तुम नए नए बॉम्बे में आए हो, तुम टैलेंटेड हो, तुम्हारे अंदर काफ़ी स्कोप है, क्यों इन चक्करों में पड़ रहे हो अभी, पहले तुम काम करो और अपने। तो जब वो ऐसे बोलती थी ना, मुझे लगता था कि शायद कुछ चांस है, क्योंकि इतना तो नहीं भड़की जितना मैं सोच रहा था भड़कना चाहिए था, तो कुछ चांस है। तो वो चांस चांस में मैं चांस ले गया पूरा।
अच्छा, कहीं तो प्यार था शामिल, तो उसी प्यार की उम्मीद में आपने आगे बढ़ाया, हठ ही बने रहे। अच्छा, ये प्यार और शादी में तब्दील होना कितनी मुश्किल हुई दोनों के घर वालों के बीच में? शादी का क्या, शादी की क्या कहानी है?
शादी की कहानी ये है कि जिस दिन हमने डिसाइड किया कि अब हम शादी कर लेंगे, तो सबसे पहले तो ये हमने डिसाइड किया कि ठीक है अब हम कर लेंगे, हम दोनों ने डिसाइड किया। मैंने कहा मैं अपने घर पे बात करता हूँ और आप अपने घर पे बात कीजिए। तो उन्होंने बोला नहीं, अपने घर पे भी तुम ही बात करोगे और मेरे घर पे भी तुम ही बात करोगे। मैंने कहा यार शिट, ये क्या, ये तो बहुत प्रॉब्लम हो गई, मैं आपके घर पे कैसे बात करूँगा, मैं तो बहुत डरता हूँ। और हमने डिसाइड किया था अपने अपने पेरेंट्स को हम मनाएंगे। तो उन्होंने बोला नहीं भाई अगर करनी है तो देख लो, ये करना पड़ेगा वरना और कोई रास्ता नहीं है। मैंने कहा कैसे किया जाएगा। मैं सुबह सुबह उठा, मैं नहाया, मैंने पूरी हनुमान चालीसा पढ़ी और उसके बाद मैंने संभावना के पापा को फ़ोन लगाया और फ़ोन लगाया और फ़ोन लगाने के बाद मेरी उनसे पूरी बात हो गई और कम से कम 5 मिनट की बात हुई होगी। और मैंने प्रणाम बोल के फ़ोन भी रख दिया, लेकिन मैं वो बात नहीं कर पाया जो मुझे करनी थी <laughs> डर के मारे। फिर उसके बाद किसी तरह वो बात की गई, काफ़ी मुश्किलें आई। मेरी फैमिली में उतनी दिक्कत नहीं थी, लेकिन मेरी फैमिली वाले जानते थे कि ये बहुत ज़िद्दी है और ये मानेगा नहीं। और मेरे पापा काफ़ी अब पहले नहीं थे वैसे, लेकिन अब बहुत फ्री विचारों के हो गए हैं। वो उन्होंने हम घर में हम सबको वो बोला हुआ है कि तुम्हें जो मन करता है तुम अपनी ज़िंदगी वैसे जियो। तो मेरे घर में कोई दिक्कत नहीं थी। संभावना के तरफ से थोड़ी दिक्कत थी, फैमिली की प्रॉब्लम थी, क्योंकि हर कोई चाहता है कि जब मेरी बेटी की शादी हो तो मेरी बेटी का इतना नाम है, वो इतनी पॉपुलर है, तो इस किसी ऐसे लड़के से हो जो इससे भी ज़्यादा पॉपुलर हो। लेकिन मैंने समझाने की कोशिश की कि मैं भी उतना पॉपुलर हो सकता हूँ, लेकिन अभी तो मैंने करियर शुरू किया है, अभी तो मेरे पास तीस चालीस साल की लाइफ पड़ी है, ऐसा थोड़ी है कि मैं अब मेरा डाउनफॉल आ गया और वो अभी तो मैं शुरू कर रहा हूँ, मेरे पास बहुत मौके हैं। लेकिन ये सब बातें होती हैं क्योंकि पेरेंट्स को मनाना इतना आसान नहीं होता, और किसी लड़की के माता पिता हैं वो कभी ये नहीं चाहेंगे, तो वही थोड़ी सी मशक्क़त करनी पड़ी। लेकिन जब उन्हें एहसास हुआ कि नहीं लड़का अच्छा है और ये दोनों खुश रहेंगे साथ में, तो फाइनली अच्छे से शादी हो गई।
अच्छा, SambhavnaSeth को हमने कई किरदारों में देखा है, लेकिन पत्नी के रूप में वो कैसी हैं?
पत्नी के रूप में मैं कहूँगा कि उनसे अच्छी पत्नी मुझे मिल नहीं सकती थी, चाहे मैं लालटेन लेके खोजता, क्योंकि उनकी बाहर की तो जो छवि है वो सब लोग जानते हैं। बाकी मैं बताता हूँ, उनसे अच्छा खाना कोई बना नहीं सकता, उनसे अच्छा घर साफ कोई रख नहीं सकता, उनसे ज़्यादा जानवरों और इंसानों से प्यार कोई कर नहीं सकता। हमारे घर में तीन डॉग्स हैं और उनके लिए पहला ओनर संभावना ही है। वो घर में घुसती है तो पहले उसको प्यार करते हैं, उसके बाद मेरे पास आते हैं। तो उसका इतना कनेक्शन है। और रोड पे घायल हुए कौवों को, जानवरों को, बगुलों को पकड़ पकड़ के हॉस्पिटल लेके जाती है। और इतनी अच्छी, मतलब मैं कहूँगा कि एक ऐसा कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता कि एक लड़की हीरोइन भी है और वो लड़की हाउसवाइफ भी है, और दोनों क्षेत्रों में इतनी कमाल का काम करती है।
डोमिनेटिंग कौन है दोनों में? रूठता है तो मनाता कौन है?
देखिए, ये तो दुनिया का दस्तूर है, तो यूनिवर्सल ट्रुथ है, इसके ऊपर तो किताब लिखी जा सकती है कि रूठती लड़की ही है और मनाता लड़का ही है, तो यहाँ पर भी कुछ अलग नहीं है।
डोमिनेटिंग कौन है दोनों में ज़्यादा?
देखिए, डोमिनेटिंग हम दोनों ही हैं और ये सिचुएशन की बात है, क्योंकि मुझे सिर्फ ये लगता है कि जब मुझे लगता है कि कोई चीज़ संभावना के लिए अच्छी है और वो नहीं कर रही है, चाहे वो वर्कआउट करना हो कि मैं आज वर्कआउट करने एक्सरसाइज नहीं करूँगी, या मैंने उन्हें कोई चीज़ बताई और वो उनके लिए अच्छी है, उन्हें करना चाहिए और वो नहीं करेंगी, तो मुझे गुस्सा आ जाता है। और उन्हें पता है कि जब सही चीज़ पे गुस्सा होगा तो फिर ये करनी ही पड़ेगी। और ऐसे उनके लिए उनको घर एकदम साफ़ चाहिए, और मैं थोड़ा सा आलसी किस्म का लड़का हूँ, मैं काम के अलावा बहुत आलस करता हूँ, जो चीज़ जहाँ रख दी वो रख दी। बेसिकली ये घर घर की कहानी है, लड़के ऐसे ही होते हैं। तो उस वक्त वो जब मुझे डांटती हैं तो फिर मुझे सुनना पड़ता है, क्योंकि गलती तो होती है। लेकिन हम दोनों ही सिचुएशन के हिसाब से इक्वली डोमिनेटिंग है और हम दोनों पीछे नहीं रहते कभी एक दूसरे को डांटने से।
अच्छा, संभावना एक बहुत बड़ा नाम है, ठीक है, तो उस नाम के साथ खुद को बनाए रखना और खुद को अलग पहचान देना, क्या आपको मुश्किल आई आती है इसमें?
देखिए, मैं कभी इसको उस तरीके से लेता नहीं हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मैं जब तक ये ज़िंदगी जीऊँ मेरी वाइफ का नाम मेरे से आगे ही रहे, क्योंकि वो जितना आगे रहेगी उतना मेरा नाम होगा। और मैं हमेशा दुनिया को ये सीख मिलेगी कि अगर बीवी आगे भी है आपसे तो इसमें कोई ख़राब बात नहीं है, आपको इसके लिए खुश होना चाहिए। और मैं खुश नसीब हूँ कि मेरी बीवी को इतने लोग जानते हैं, और उसकी और मेरी पर्सनैलिटी हमेशा अलग रहेगी, काम अलग रहेगा। मैं अपना काम कर रहा हूँ और मुझे अपने नाम पे पहचान मिल रही है, अपने काम पे पहचान मिल रही है। और हर इंसान अपना समय लेता है अपना नाम बनाने में, मैं भी अपना समय ले रहा हूँ। लेकिन मैं हमेशा इस चीज़ से खुश रहूँगा कि वो और काम करें और हमेशा वो मुझसे आगे रहें। और अगर लोग उन, मुझे उनके नाम से भी जानेंगे तो मुझे दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे काम से मुझे ज़रूर जानने चाहिए।
अविनाश जी, शादी को तीन साल हो गए आपके, तो दर्शकों को कोई गुड न्यूज़ आने वाला हो?
देखिए, जिस गुड न्यूज़ की आप बात कर रही हैं उसके बारे में तो मैंने भी अभी नहीं सोचा है, क्योंकि हर कपल की, हर हस्बैंड वाइफ की एक बकेट लिस्ट होती है और हमारी बकेट लिस्ट में बहुत कुछ घूमना लिखा हुआ है। हम दोनों को घूमना इतना पसंद है कि हम लोग एक महीना काम करते हैं और एक महीना घूमते हैं। और उसके पहले मैं थोड़ा अपने करियर पे कंसंट्रेट करना चाहता हूँ और काफ़ी कुछ है अभी करने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि गुड न्यूज़ नहीं आएगी, आएगी, कब आएगी मुझे नहीं पता, लेकिन अभी फ़िलहाल मेरे दिमाग में भी ऐसा कुछ नहीं है ना हम दोनों के, क्योंकि संभावना को भी ऐसा लगता है अभी उनको उनका ड्यू मिला नहीं है, अभी उनको और काम करना है। और मुझे ये बात बहुत अच्छी लगती है कि वो इतनी मेहनती हैं और इतना कुछ करना चाहती हैं और मैं इस चीज़ को पूरा सपोर्ट करता हूँ क्योंकि मुझे भी इसी चीज़ की ज़रूरत है।
अविनाश जी, आने वाले पाँच सालों में आप खुद को कहाँ देखना चाहते हैं?
देखिए, आने वाले पाँच सालों में आ, मैं आपको ये नहीं कह सकता कि मैं कहाँ देखना चाहता हूँ, क्योंकि मैं डेली गोल्स में बिलीव करता हूँ। मैं ये नहीं देखता कि मैं पाँच साल बाद कहाँ पहुँचूँगा, दस साल बाद कहाँ पहुँचूँगा। मुझे ये पता होता है कि मुझे आज के दिन में दो घंटे पढ़ना है, दो घंटे एक्सरसाइज करनी है, दो घंटे मार्शल आर्ट करना है, दो घंटे डांस करना है और दो घंटे अपनी एक्टिंग की ट्रेनिंग करनी है। ये मेरा डेली गोल है, इसे मैं पूरी ईमानदारी से करूंगा और हो सकता है मैं पाँच साल में जो गोल सोच के बैठा हूं उससे आगे पहुंच जाऊं, इसलिए मैं गोल सेट नहीं करता। गोल सेट करना अपनी गति को धीमा करना है, मुझे लगता है।
देखिए अविनाश जी, जब शादी होती है तो लोग गाने को भूल जाते हैं, लड़ाई ज़्यादा होती है पति पत्नी में, लेकिन आप संभावना के लिए कोई गाना गुनगुनाना चाहते हो?
देखिए, गाना मैं ज़रूर गुनगुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं एक बात बता दूं कि हमारा रिलेशनशिप जो है वो शादी के बाद और स्ट्रांग हो गया है। मतलब शादी से पहले अगर मैं दिन में पाँच कॉल करता था, जबकि हम उससे पहले चार साल का रिलेशनशिप था, शादी के बाद अब मैं दस कॉल करता हूँ। तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है और मुझे लगता है हर हस्बैंड वाइफ के बीच में ये होना चाहिए। और संभावना का फेवरेट गाना जो है मैं वही गाना चाहूँगा उनके लिए कि धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना, तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, तुमसे मिलकर तुमको है बताना।
शुक्रिया अविनाश जी, आप कुछ देर में आप संभावना जी से मिल भी लेंगे, उनके सामने गाना गुनगुना लीजिएगा। शुक्रिया आपका कि आपने समय निकाला और जय भारत के दर्शकों को आपने समय दिया। तो आप आज के लिए बस इतना ही, और आपको बता दूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।
कॉलेज में कैसे तुम्हें उठाकर मैंने प्रपोज किया था।
जब खुशियों की कम होने लगे स्पीड तो काम आए एजी स्पीड।
जिंदगी की कभी कम ना हो स्पीड, हमेशा साथ रखिए एजी स्पीड, दर्द भगाए फुल स्पीड।
हम लेंगे खबरों की पूरी खबर,
राजनीति से लेकर अपराध तक।
हम पूछेंगे आपसे जुड़ा हर एक सवाल,
तब तक जब तक नहीं मिलता है जवाब।
निष्पक्षता और सच्चाई की होगी पूरी गारंटी।
ना सिर्फ शहर बल्कि गांव की भी होगी बात।
हम आएंगे आपके गली मोहल्ले और घर तक।
क्योंकि हमारे लिए है आप सबसे आगे।
बिहार झारखंड का सबसे भरोसेमंद न्यूज चैनल एबी न्यूज, क्योंकि हम सच दिखाते हैं। बिहार झारखंड का सबसे भरोसेमंद न्यूज चैनल एबी न्यूज, क्योंकि हम सच दिखाते हैं।
यूट्यूब चैनल की दुनिया में सबसे तेजी से उभरता नाम AJAYA BHARAT. देश दुनिया की हर खबर से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें।